पादर की डेथ हो जाने के पाद मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाव पर लीकर जाती है कुछ रीजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फ्लावर सिंदे अटी यह 2014 की एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेन करने वाल हो अगर आपको व्यूड़ अच्छ लगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी कैरेक्टर कैथरिन ही हमसे बात कर रही थी वो कहती है कि लाइफ में कब क्या टरन आ जाए इसके वारे में आप बता नहीं सकते पहले तो हमारी लाइब बहुत ही परफेक्ट थी पर उसके बाद बहुत ही डेंजरस से टरन आए अब यह सब क्या था यह हमें फ्लैश बैक में पता चलेगा हम कैथरिन की फैमिली देखते हैं जिसमें उसके छोटे से ट्वीन प्रदर और सिस्टर्स थे और एक बड़ा प्रदर था जिसका नाम था क्रिस्टोफर मदर का नाम था कोरिन और फादर का भी नाम क्रिस्टोफरी था फादर हमेशा अपने काम से ज़रा दूर रहते थे आज जो घर पर आये तो नहीं देखका सब लोग बहुत ही एक्साइटेड थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन्होंने एक बहुती एक्सपेंसियों निकलेस लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ गार्डन में खेल रहे थे कैथरीन अपने फादर से बात करती है कहती कि आप इतना जादा दूर मत जाया करिये वो उन्हें मिस करती है घर में सब लोग बीजी होते है और उस पर कोई भी धार नहीं दे पाता वो और कुछ बता बाती इसे पहले कोरिन अच्छी दरीगे से तयार होकर बाहर आगी वो एक्साइटेड थी क्योंकि फादर को प्रमोशन मिल गया है अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैधरिन को बहुत बुरा लगा वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आये एक बहुत ये एक्सपेंसियों नेकलेश उसे गिफ्ट करते है फादर ने गाक में जो भी कर रहा हूँ इस सब कुछ हमारे फैमिली के लिए है नेक्सिन में हम देखते हैं कि इनके घर पर बड़्डे पार्टी थी फादर ज़रा लेट हो गया दोर पर नौक आये पर ये पुलिस की थी फादर का एक्सेडरन हो चुका था और उनकी डेथ हो जाती है सब लोगों को बहुत शौक लगा क्विंस को तो अपने फादर की बहुत ज़ादे याद आती थी कोरिन बहुत ज़ादा डिस्टब होने लगकी उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरीन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गहती है मेरे पास कोई भी स्किल नहीं है मैं सुन्दर थी इसी वज़े से मेरे तुमारे फादर की साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना कुछ करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छूट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लिक कर इन्हें पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बात कोरिन को लेटर्स का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चे को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरेंट्स के हाँ रहने वाले बच्चे शौक टोक है क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरेंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरिन ने का मैंने मेरे पैरेंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वजए से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब वो फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहाँ की पूरी लाइफ छोड़ कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरिन ने प्रामिस किया कि मेरी पैरन्स बहुत ही जादा रीच है यहाँ पर इनकी जो भी सब चीजे थी इससे ज़ादा वो उन्हें पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लोन पे नहीं कर पाया तो इस वज़े से बैंक सारी चीज़े इनकी ले लेगी इसके बाद एक कोरिन की सीटी में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुट टाइम तब वॉक करते गरते वो कोरिन के घर पर आ गए कोरिन की मदर दर्वाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने कहा कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या लेकर आई वो कोरिन को हमेशा बिल्ली बुलाया करती थी बच्वन से ओलिविया ने कोरिन को हेटी किया है क्योंकि कोरिन अपनी फादर से क्लोस थी ओलिविया ने बच्चों को एक उपर का कमरा दिया जहाँ अबर कोरिन की फादर उन्हें देखना पाए बच्चे घर में है ये एक सिक्रेट था कोरिन अपने फादर को कुछ भी पताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही ओल्ड है वो कभी भी मर सकती है एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से एक्सेप्ट कर लिया फिर हम मिलिनियर बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि मैं दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबह ऑलिविया बच्चों के लिए खाना लेकर आए इसने कहा कि दिन बर तुम्हें खाना है मैं फिर से तुमसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी या इस रूम में थोड़ा भी आवाज नहीं होना चाहिए अगर ट्विन्स को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर वो खेल सकते हैं बातरूम यूज करते वक कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए गये वीन्स कोई जगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती पर इनके बास कोई भी आप्शन नहीं था इसे ज़रा इंटरस्टिंग बनाने के लिए जानते नहीं और हल्ला करने लग गये तब ही ओलीविया आगे उसने जोल से एक ट्विन को मारा कहा कि इस घर में इस तरीके से चीज़े नहीं चलेगी कोरिन इस पर गुस्सा हो जाती है कहती है तुम मेरे बच्चों को हाथ नहीं लगा सकते वरना मैं यहाँ से चली जाओंगी ओलीविया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लागे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीज़ी हाँ पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ओलीविया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी यह देखकर ढर जाते हैं ओलीविया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही चीज़ कैथरिन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इस वज़े से अपने फादर के बहुत ही क्लोस थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-अलग चीज़े पताया करती थी स्लोली-सलोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थी तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए तब ही मेरे फादर का हाप ब्रेदर हमारे पास रहने के लिए आया तो कि उसकी मदर की डेथ हो गई थी यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था वो बहुत हैंडसम और काइन हांटेड था कोरिन और उसमें प्यार हो गया इन दोनों ने भाग का शादी कर ली और इसे वज़े से इनकी फैमिली इन पर बहुत ज़्यादा खुश्सा हो गई थी फादर ने भी कोरिन को उनके विल से निकाल लिया था उलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुमारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक से नम देखते हैं ट्विन से के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था और ने कैथरिन से पूछा क्यों उपर चल कह रहा है कैथरिन कहती है कि क्रिस्टोफर पेंट कर रहा है वो एक बहुत ही अच्छा पेंटर है और युए पुछती है कि कभी उसने तुम्हारी पेंटिंग में आई है क्या तुम्हें कपड़े निकालने के लिए उसने कहा कैथरिन को एब बात बहुत ही कनफ्यूजिंग लगी और युए समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ अफेर हुआ उसी तरीके से इन ब्रदर सिस्टर में भी कोई रिलेशन्शिप हो सकती है अब इसके बात थोड़ी दिन बीट गए थे और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं वो आने के बाद कहती है कि मुझे पूरा डाइम मेरे फादर के साथ ही बिताना पड़ा वो सेलिंग गई थी उनके साथ पिकनिक पर गई थी ये बात कैथरिन को अच्छे ही नहीं लगती है उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के ग्रैंड चिल्डरन को एकसेप्ट ना करे कोरिन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मेरे फादर ने मुझे माफ किया पर एकी कंडिशन पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं और वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती फादर बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा कैथरीन अफसेट थी पर क्रिस्टोवर उसे समझाता है कि जल्द से ये टाइम भी गुजर जाएगा उनकी ट्विन सेस्टर उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो हाड़ेंसी खेलते हुए एक बॉक्स में बन हो गया था इसे जल्दी से जाकर खोल थे तो अनकॉंशेस हो चुका है कैथरीन ने उसे होड वाटर में बहुत हीट किया उसकी बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें हेल्प करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी टाइम गुजर जाता है अब डारेक्ली क्रिस्मस आ चुका था कैथरीन जड़ा पॉजिटुली कहती है कि हमें ऑलिविया के लिए गिफ्ट बनाना चाहिए ये गिफ्ट बनाने के बाद ऑलिविया सिर्व इसे देख लेती है और वेसे ही फेक कर चली गई कोरिन जब इन्हें मिलने के लिए आई तब बहुत सारे गिफ्ट लेकर आई पच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लिए टिवी भी लेकर आती है उसने कैथरीन के लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाय हुआ था कैथरीन ने कहा कि ड्रेस बहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे हाइड होकर नहीं रह सकते है आज घर में क्रिस्मस की पार्टी थी तो कैथरीन और किस्टोफर दोनों आने की जित करते है कोरिन भी इसके लिए मान गई उन्हें पार्टी में लेकर गई पर उपर के लिकर कैबिनेट में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटल लेने के लिए ओलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कॉरीन के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थे कॉरीन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत ही एक्सपेंसिन एकले इस गिफ करते है पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कोरीन को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूक नहीं सकता उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरीन को एबाद अजीब लगी पर क्रिस्टोवर कहता है कि मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरीन अब रूम में चली गई पर क्रिस्टोवर आसपास घुमता रहता है जब कोरीन को एबाद पता चली तो बहुत ज़ादा गुश्सा हो जाती है क्रिस्टोफर के आने के बाद उसने उसे जोज से स्लैप किया अगली सुबा उन्हें सौरी बोलने के लिए आई क्रिस्टोफर ने पूछा क्यों आदमी तुम्हारे साथ कौन था कुरिन कहती को मेरे फादर का लॉयर है हमें उसकी जरूरत है हमें मेरी मंजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गयती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़्जिस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते हैं जादा वरी मत करो एक्च्वल में कोरिन उन्हें मैनुपलेट करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती है एक दिन उपर क्रिस्टोफर लड़कियों की मैगजिन्स देख रहा था कैथरिन जब यह उसे पूछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरिन ने कोरिन से पूछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो यह अलग-अलग चेंजिस तो आने ही वाले है वो कैथरिन के लेक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरिन पहन रही थी तो क्रिस्टोफर उसे देख लेता है यह ज़र आक्वर था तो भी ऑलिविया यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था उलिवया घुसा अगर कॉरिन को पनिश करना चाहती थी उसके हेर्स कट करकर पर क्रिस्टोफर उसे मना करता है राद में उलिवया ने कैथरिन के सर पर टार लगा दिया सुबाओने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राय करते है पर निकाल नहीं पाते है गैथरिन क्रिस्टोफर से गयती है कि तुमारी कोई भी गलती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे क्रिस्टोफर ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में ही सोचता रहता हूं बसे लगता है कि कैथरीन बहुत ही beautiful है पर वो इस तरीके से सोचना नहीं चाहता कैथरीन के hair से टार निकालने का कोई भी way नहीं था तो उसने उसके सारे hairs cut कर दिया एक दिन कैथरीन जब dance practice कर रही थी तो Christopher और वो मस्ती करने लग गया यह गलत है यह realize करकर एक दूसरे से दू रहे है कैथरीन और Christopher को भी बहार जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक beautiful से लेक के पास आए यह wonder करते है क्या Corin उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब trust नहीं करते है Corin बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारे लिए 4-5 मंद के बाद बच्च तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते हैं कैथरीन ने Corin से पूछा कि तुम्हारे husband को हमारे बारे में पता भी है कैथरीन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से चली गई ऑलिविया के हाँ तो Corin उनके लिए sweets भेज देती है डोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गये थ कैथरीन ने क्रिष्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते हैं क्रिष्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसों की जरुवत पड़ेगी विंडों के पास खड़ा था तो आ किस्ट कर लेते हैं अगली दीने दोनों करीब थे और ऑलि आगे हैं तो कहते कि तुम दोनों कर क्या रहे हों क्रिष्टोफर रोते रोते ऑलिवया के पैर में गिर गया कहता हैं कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो ऑलिविया गॉड़ पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा तुम्हें गॉइजी माफ़ कर सकता है ऐसने लग' क्रिषटोवर हसने लग वह जो चाहिए से निकल सकती है अब हर रोज रात में जाकर घर से खोड़े थोड़े पैसे निकालने लग के ओश इसे थोड़े थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एक राज जब यह ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरीन का हजबन ड्रंग होकर सोया हुआ था कैथरीन उसके पास के वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आके बाहर क्रिस्टोफर फेंस को देख रहा था यह अभी अभी बनवाई कही थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक्ट्रिसिटी को बन करने का स्वीच उसने ढून लिया घर में आकर वो देखता है तो क पैसे मीं एक दूसरे के साहथ iemand हो गयाist है कर तुम साहो तो हम यह सब चीजे बन कर सकते हैं क्रिस्टोफर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ एक दिन इनका टुन ब्रदर बहुत ही साहथ बीमार हो गया ये बात उन्होंने कूर्ण से कही पर फिर भी उससे हश श्पिटल में लेकर गई, अगली दिन उलिवा इनके पास आई, कहती कि तुम्हारा ट्वीन ब्रदर बहुत ही जादा एल था, हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए, उसकी डेथ हो गए, इन सब को बहुत ही बुरा लगता है, अब एक पल भी य कर रहे थे, वो कहते है कि कोरिन के फादर के मर जाने के बाद, अब वो स्लोली स्लोली सब मेड्स को निकाल रहे है, हम खुद का जितना फाइदा कर सके, हमें उतना कर लेना चाहिए, क्रिस्टोफर को शौक लगता है, कि एक्च्वल में उसकी ग्रैंड फादर की 6 मंस पहले ही टेथ हो गई है, कोरिन को अपनी न्यू लाइफ बहुत ही अच्छी लगती थी, उसने अपने हस्बन को भी बच्चों के बार में नहीं बताया था, उसका प्लान था कि बच्चों को हमेशा एटिक में ही रखेगी, क्रिस्टोफर जब उपर आया, तो उसकी छोटी अपना डोनट एक माउस को खिलाए था, और माउस की डेथ हो गई, इसका मतलब है जो डोनट कोरिन ने उन्हें भेजे थे, यह पॉईजनस थे, शायद इसी वज़े से इनके छोटे ब्रदर की डेथ हो गई, इन सब का आवाज सुनकर ऑलिवया उपर आगे, उने मार रही पर क्रिस्टोफर ने उसकी छड़ी ले ली, वो ऑलिवया को पकड़ लेता है, ःश सब लोगों को एटिग में जाने के लिए कहा, उने पता था कि ऑलिवया को एटिग में जाने से डर लगता है, वो भी उसे घसिट्ते घसिट्ते वही पर ले कर गया, वो दोर बंड कर दे और यह सब खिड़की से बाहर निकल गए अलीविया वहां से नहीं जा पाई उसके हालत बहुत ज़्यादा खराब होगी इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने तो हम कोरिन के बेटे हैं सरवन को भी पता चल गया कि यहाँ पर चल क्या रहा था वो जाकर फेंस की इलिक्टरिसिटी बन कर देता है और यह सब यहाँ से भाग गए कैथरिन हमसे कहती है अब हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है मुझमें और क्रिस्टोफर की पीश में जो भी है इस वज़े से कॉरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा यही उसकी लिए सजा होगी प्रिस्टोफर के साथ हो न ये कैथरिन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक नमुवीज के साथ तो तक के लिए थैंक्यू और आप आप